नमस्कार दोस्तों मेरा नाम सागर है और स्वागत है आप सभी का HD Knowledge अड़ा यूटूब चैनल पर दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरह से ChatGPT Writer generate email and message using ChatGPT है तो शुरू से अंतक वीडियो को देखते रहे हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप चाहते हैं इस तरह के वीडियो देखने के लिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को फ्रेस कर लिजे तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं अपने पर स्क्रीन पर तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले यहाँ पर मैं Chrome ब्राउजर ओपन कर देता हूं यहाँ पे Chrome browser open हो गया है इसमें मैं अभी chatgptwriter.ai टाइब करके अभी एंटर कर जेता हूँ के बाद यहाँ पे मुझे chatgptwriter, write emails and message, fix grammar mistakes, phrases text, change writing tone, summarize text, much more using chatgpt.ai इसमें इसके नीचे, download free extension का option भी दिखा रहा है उसके नेचे, यहाँ पे high-dust quality response that autocomplete all other AI tool in the market, secure and privacy friendly, all language are supported, work in all chromium based browser such as Chrome, Brave and ages, work on all site, work even better on Gmail, यहाँ पे इतने सारे option दे रहे तो यहाँ पे मैं अभी नीचे scroll down करता हूँ, तो यहाँ पे आपको chatgptwriter की जो भी information है वो आपको screenshot के साथ दिखाई दे रहे होगे, यहाँ पे मैं अभी ऊपर जाता हूँ, यहाँ पे download free extension पे अभी क्लिक करता हूँ, उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे एक वीडियो भी दिखाई दे रहा है और यहाँ पे overviews भी दिखाई दे रहा है, तो मैं अभी ऊपर जाता हूँ, और यहाँ पे add to chrome पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे add chatgptwriter, write email message with AI, it can read and changes all your data on all websites, तो यहाँ पे मैं add extension पे अभी क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पे मुझे extension में चार्ड gpt इंस्टल हो गया, उसके बाद यहाँ पे मैं next चाप पे email open कर देता हूँ, कर देता हूँ, फिर से मैं यहाँ पे email पे क्लिक करता हूँ, और यहाँ पे मैं अभी refresh पे क्लिक कर देता हूँ, तो यहाँ यहां पर मैं पहला वाला email id open कर देता हूं और यहां पर reply पर आभी मैं क्लिक कर देता हूं तो यहां पर नीचे स्क्रोल डाउन करता हूं तो यहां पर मुझे ChatGPT Writer Generate email reply तो यहां पर मैं आभी क्लिक कर देता हूं यहां पर email context उपर दिखा रहा है उसके नीचे briefly enter what do you want to reply तो उसके नीचे एक्जांपल का मुझे message दिखा दिया रहा है तो यहां पर मैं अभी generate reply पर आभी क्लिक कर देता हूं तो यहां पर आभी reply generate हो रहा है यहां पर मुझे generating response दिखा रहा है उसके नीचे अभी email टाइप हो रहा है तो यहां पर रिस्पॉंस अभी भी generate हो रहा है तो जैसे आप का रिस्पॉंस जेनरेट हो जाएगा तो यहां से आप सिलिक करना है जेटा सारा कॉपी करके अपका जो भी email आइडे है पर जाके reply करना है यहां से मैं reply पर अभी मैसेज जो है वो डाल देता हो और हो सेंड कर देता हूं तो यहां पर मैं थर्ड वाले email आइडे सिलिक करता हूं तो इस पर आभी मैं reply पर क्लिक करता हूं उसके बाद यहां पर आपका email कंटेस उपर दिखाई दे रहा होगा उसके बाद briefly enter what do you want to reply उसका एक्जम्पल पर नीचे दिया गया है तो उसके बाद मैं generate reply पर आभी मैं क्लिक करता हूं जो यहां पर मैरा थर्ड वाला email आइडे उसका response generate हो गाया तो इसको मैं आभी पूरी तरह से copy कर देता हूं और मैं आभी close कर देता हूं और यहां पर मैं reply में पेस्ट कर देता हूं जहां मैं reply में पेस्ट कर देता हूं और आप यहां से email id राल के send कर सकते हो तो बस आज के लिए इतना ही तो यह वीडियो आपको कैसे लगा नीचे कमेंट करके बताईए अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अभी तक आपनी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं इस तरह के वीडियो देखने के लिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यो